नमस्कार और स्वागत है आप सभी का। दोस्तों मैं Dhruv Lal Yadav. अगर आप एक बढ़िया home studio बनाना चाहते हैं, यानी कि कंप्लीट home studio बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो पर बने रहिएगा। वैसे तो मैंने एक वीडियो डाला था अपने इस चैनल पर, लोगों ने देखा, तमाम तरह के कमेंट किए, कुछ लोगों ने वीडियो को फॉलो करके अपना स्टूडियो भी बनाया, लेकिन कुछ मिस्टेक था उसमें, कुछ चीज़ें थीं जो मैं स्पष्ट तरीके से बताने की कोशिश की लेकिन लोग समझ नहीं पाए। तो मैंने सोचा कि एक स्पष्ट वीडियो बनाया जाए, फिर से बनाया जाए, जैसे कंप्लीट म्यूज़िक रिकॉर्डिंग स्टूडियो का पूरा सामान। अब इतना सामान जब आप देखते होंगे तो आपको लगता होगा इसमें कि कौन सा सामान लगेगा, कौन सा नहीं लगेगा, क्या लगाएं क्या नहीं लगाएं, बस ऐसे ही बता दिया गया है। तो मैंने सोचा कि आप लोगों को पूरा सेटअप दिखा देते हैं। हम पहला नंबर तो अपने स्टूडियो का एक फ़ोटो दिखाएंगे जहाँ जहाँ पर मैंने इन सब चीज़ों को लगा रखा है। जैसे कि ये मैग्नेट माइक, ये स्टैंड कहाँ लगेगा, ये पीकर कहाँ लगेगा, कौन सा पीकर लगना है, एच एस फाइव लगाएँ या एच एस एट लगाएँ, आपका जो मिडी कीबोर्ड है वो यूज़ होगा कि नहीं यूज़ होगा, अगर यूज़, यूज़ होगा तो कौन सी कंपनी का लें, कितने का आता है। साथ साथ में आपका जो माइक है एन टी टू माइक लगाएं या एन टी वन माइक लगाएं, माइक खरीदने के साथ आपको क्या-क्या साथ में मिलता है, किन-किन सामानों की ज़रूरत पड़ती है माइक खरीदने के बाद, एसेसरीज इसके साथ में क्या-क्या होता है। बहुत से लोग सिर्फ, बहुत से लोग सिर्फ माइक ही खरीद के और स्टैंड, फिल्टर ये सब और जो चीज़ें होती हैं उनको नहीं ले पाते हैं, भटक जाते हैं बीच में, फिर बाद में परेशान होती हैं। छोटी-छोटी चीज़ें ही बड़ा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती हैं। और साथ साथ में दोस्तों जैसे आप ये देख रहे हैं एक मिक्सर है, नीचे एक इंटरफेस है फोकस राइट का। अब इसका क्या काम है, इसका क्या काम है, दोनों को हम स्पष्ट करेंगे कि आखिर मिक्सर का क्या काम है और साथ साथ में जो है आपका जो फोकस राइट का दो चैनल का इंटरफेस है इसका क्या काम है। दो चैनल का इंटरफेस लगाया जाए साउंड कार्ड मतलब, या चार चैनल का लगाया जाए या आठ चैनल का लगाया जाए, मतलब कितने चैनल का आपके लिए सबसे बढ़िया और सबसे सटीक होगा अगर आप एक नॉर्मल या बढ़िया स्टूडियो खोलना चाहते हैं। साथ साथ में हेडफोन के विषय में भी बातचीत करेंगे, साथ साथ में पीसी के विषय में भी हम बात करेंगे। अब हम आपको एक चीज़ दिखा देते हैं, मैंने कंप्लीट स्टूडियो बना रखा है तो उसी से एक्सप्लेन करते हैं। जैसे इन ढेर सारे सामानों को मैंने पहले आपको दिखा दिया, अब वो सामान कहाँ कहाँ लगे हैं, कैसे लगे हैं, कैसे डेकोरेट किया गया है, इसको दिखाते हैं। तो दोस्तों देखिए ये मेरा रिकॉर्डिंग स्टूडियो है। वैसे तो अभी हम पोस्टर पे आपको दिखा रहे थे कि क्या-क्या सामान लगेगा, किन-किन सामानों की ज़रूरत पड़ती है, और मैंने उन सब चीज़ों को लगा रखा हूँ, बढ़िया से डेकोरेशन कर रखा हूँ। जैसे अभी आपको मैं दिखा रहा था माइक, जो मैग्नेट माइक था यहाँ पर लगा हुआ है, हम एच एस फाइव लगा रखे हैं, ये लगा हुआ है एच एस फाइव, यानी एक पेयर लगा रखे हैं, दो मॉनिटर है हमारे पास। अब हमने आपको दिखाया था एन टी टू यहाँ पर लगा हुआ है, मिडी दिखाया था यहाँ पर लगा हुआ है, ये हमारे पास हारमोनियम है। अब ये जो है आप नीचे देख रहे होंगे इंटरफेस है, यहाँ पर एक चीज़ गायब है यानी कि मिक्सर। अब कुछ चीज़ें आप लोग ऊपर से ही देख लिए कि इतना सामान लगा हुआ है, लेकिन कुछ जो बारीक चीज़ें होती हैं, छोटी-छोटी सामानें होती हैं, वो बच जाती हैं। तो हम आपको एक एक करके दिखाते हैं इसमें कि कहाँ कहाँ से क्या-क्या लगना ज़्यादा ज़रूरी होता है और कौन सा लेना ज़रूरी होता है। जैसे देखिए दोस्तों ये है आपका मिक्सर, स्टूडियो मास्टर का है। बहुत से स्टूडियो में आपने देखा होगा ये लगा होता है। अब इसमें सबसे बड़ी समस्या है कि लोग समझ नहीं पाते हैं। ऑडियो इंटरफेस भी लगा होता है और मिक्सर भी लगा होता है, दोनों का काम एक ही होता है। आउटपुट इनपुट इसमें भी आता है और आउटपुट इनपुट जो होता है आपका इसमें भी, इसमें से भी वही काम होता है जिसको हम आपको दिखा रहे हैं। ये जो चीज़ है, यानी कि जो आपका फोकस राइट का साउंड कार्ड होता है, इसमें भी वही काम होता है जो काम के लिए आपने इस सामान को ख़रीदा था, यानी कि जिस काम के लिए आप इसको ख़रीदे हैं उसी काम को आप इससे भी करते हैं। बस फ़र्क इतना ही है कि इसमें जो है बेटर क्वालिटी आता है, मतलब बढ़िया क्वालिटी। आपने बहुत से स्टूडियो में देखा होगा, किसी डायरेक्टर से आप पूछिएगा, म्यूज़िक डायरेक्टर से, कि भैया इसका क्या काम है, इसका क्या काम है, तो लोग बता देंगे कि मतलब इसका क्या काम है। वैसे सभी कहते हैं कि भैया हम सबसे ज़्यादा काम जो है ऑडियो इंटरफेस यानी कि फोकस राइट का हुआ या स्टेनबर्ग का हुआ, जो साउंड कार्ड होता है उसी से ज़्यादा काम लेते हैं। चलिए साउंड कार्ड का बात था, हम एक एक करके आगे चलेंगे। दोस्तों ये है H S eight, H S eight का साउंड कार्ड है। बहुत से लोग एच एस एट लगाते हैं, बाकी बहुत से लोग जो है एच एस फाइव लगाते हैं। दोनों में फ़र्क आप देख लीजिए। इसमें जो है सेंटर में, आ, इसके सेंटर में जो है जाली लगा हुआ है, लेकिन इसके सेंटर में जाली छोटा सा लगा हुआ है। स्पीकर के सेंटर में आप देखिएगा जाली छोटा सा लगा हुआ है, तो ये फ़र्क होता है। और एक फ़र्क और होता है, अगर आपके हॉल का स्पेस ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा है, तो फिर आप एच एस एट लगाइए। अगर स्पेस छोटा है, जहाँ पर आपने वोकल रूम बना रखा है या स्टूडियो बना रखा है, उसका स्पेस अगर कम है तो एच एस फाइव लगाइए। काम दोनों बराबर ही करते हैं। इसके बाद दोस्तों जो सबसे अहम और ज़रूरी चीज़ होता है वो होता है आपका मॉनिटर पीसी, यानी कि आप देख रहे होंगे इनमें से जो है आपका मॉनिटर हो गया, आपका कीबोर्ड हो गया, आपका जो है जो कोर होते हैं ये सब। इसका मैंने स्पेशल वीडियो बना रखा हूँ कि स्टूडियो में किस तरीके के पीसी का काम लगता है, किस प्रकार के पीसी का आप बिल्ड कराएं, कैसा पीसी बनवा लेकर आएँ, तो उसका लिंक जो है हम डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को दे देंगे। आप जो है डिस्क्रिप्शन में जाकर उसको देख सकते हैं। और दोस्तों जैसे आप लोगों ने देखा होगा मिडी, बहुत से लोग मारे शौक के जो है मिडी खरीद कर अपने स्टूडियो में लगा लेते हैं, लेकिन बजाना सबको नहीं आता है। अगर बजाना आ जाए तो मान के चलिए कि उनका अर्निंग बहुत ज़बरदस्त हो जाता है, मतलब बड़ा मोटी कमाई करने लगेंगे। अगर मिडी आपको बजाना आता है तभी आप खरीदें, नहीं तो इसमें भी आपका पैसा बेकार जाने वाला है। मिडी बजाना मतलब कीवर्डिंग करना एक बड़ा काम है म्यूज़िक लाइन में, क्योंकि सबके बस की बात नहीं होता। बहुत से लोग शौकिया लगा लेते हैं। अगर आपको भी शौकिया लगाना है तो ज़्यादा से ज़्यादा ये जो है आपका पड़ जाएगा आठ हज़ार रुपये का, और इससे सस्ता भी मिडी आता है जो आप खरीद कर लगा सकते हैं।
और साथ साथ में दोस्तों मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पर हम माइक आपको जो दिखा रहे हैं, माइक के साथ का इस समय लगभग पैंतीस हज़ार रुपये का आता है। जो इसके साथ का जो एसेसरीज होता है हम आपको एक्सप्लेन कर दें, क्योंकि बहुत से लोग जो है इस पर फोकस नहीं करते हैं और बाद में ले आते हैं, सिर्फ माइक ही लेकर चले आते हैं, सिर्फ इसी को लेकर चले आते हैं, फिर फंस जाते हैं। अगर आप एसेसरीज खरीदते हैं, एक डिब्बे में आएगा जिसमें आपको टोटल मिल जाएगा, साथ में केबल मिल जाएगा, इसका कैप मिल जाएगा और ये एयर फिल्टर मिल जाएगा और ये जो है आपका स्पाइडर मिल जाएगा। इससे आपका पूरा सेटअप मिल जाएगा। आप कहीं भी पुराना खरीदने की कोशिश करते हैं तो बहुत से लोग क्या होता है सिर्फ कैप्सूल ही दे देते हैं आपको, तो इससे आप परेशान हो जाते हैं, स्पष्ट तरीके से स्पष्ट नहीं कर पाते हैं कि मतलब इसको लगाया कहाँ जाए, क्या-क्या होना चाहिए। स्पष्ट तरीके से वॉइस क्वालिटी आपको नहीं मिल पाती है, कहीं गेन हो लगता है, कहीं उसमें थरथराहट आने लगती है। लेकिन जब आप पूरा सामान साथ में ले लोगे तो संभवतः आपका पूरा काम इसके साथ हो जाना है। साथ साथ में आप लोग एक बात, एक बात और ध्यान रखिएगा, जो आपका हेडफोन होता है, बहुत से लोग लोकल हेडफोन ले लेते हैं, ये भी लोकल ही है, बहुत महंगा नहीं है, लेकिन ये टिकाऊ है, मजबूत है, काफ़ी दिनों से चल रहा है, हमारे स्टूडियो में लगा हुआ है। सेंसियर का ये हेडफोन है, हम आपको दिखा देते हैं जहाँ पर लगा हुआ है। ये हमारा स्टूडियो है और हमारे स्टूडियो में देख लीजिए सेंसर का, सेंसियर का जो है हेडफोन लगा हुआ है, काफ़ी दिनों से हम इसको यूज़ करते हैं और ये कंटिन्यू चल रहा है। साथ में देख ही रहे हैं हमने जो आपको बताया था पूरे सेटअप के साथ, यानी कि आप देख पूरे सेटअप के साथ मैंने आपको दिखाया था, जैसे कि इसमें स्पाइडर भी है, इसमें एयर फिल्टर भी है, साथ साथ में जो है इसका कवर भी है। स्टैंड आपको अलग से लेना पड़ता है, ये वाला स्टैंड आपको अलग से लेना पड़ता है। हम उसको दिखा देते हैं कि वो स्टैंड आप अलग से किस प्रकार का स्टैंड लें। साथ साथ में एक ये स्टैंड है जो इसमें लगा हुआ है, ये वाला स्टैंड, ये वाला स्टैंड आप ले सकते हैं, साथ में ही मिल जाता है, नहीं तो उसी दुकान पे मिल जाएगा, लगभग तीन हज़ार पैंतीस सौ के आसपास आएगा। बहुत से लोग लोकल स्टैंड ले लेते हैं पैसे बचाने के चक्कर में, वो ज़्यादा से ज़्यादा छः महीने के अंदर टूट जाता है। छः महीने के अंदर अगर टूट जाता है तो आपका मान के चलिए पैसा बेकार हो जाता है, आप बराबर काम नहीं कर पाते हैं। और दोस्तों ये है एन टी वन माइक, इसका भी वॉइस क्वालिटी बहुत ज़बरदस्त है। अगर आपको काम करने का तरीका पता है तो आप गारंटी है इस पर भी बहुत अच्छा काम कर लेंगे। लेकिन हम सबसे ज़्यादा सजेस्ट करते हैं, क्योंकि हमारा एक्सपीरियंस दोनों माइकों का है, एन टी वन का भी हमारा एक्सपीरियंस है और एन टी टू का भी हमारा एक्सपीरियंस है। तो हम कोई भी हमसे पूछता है तो हम कहते हैं भैया एन टी टू ही लो, एन टी टू का बेटर वॉइस क्वालिटी है, उसमें आप परेशान नहीं होगे। जब भी आप उसको यूज़ करोगे तो आपको लगेगा कि हमें जो है ये माइक लेना ही चाहिए, या जब तब आपको लगेगा कि आपका पैसा वसूल हो गया। साथ साथ में एक मैग्नेट माइक होना ज़रूरी है, जैसे मैंने आपको स्टूडियो में अपने दिखाया था कि हमारे स्टूडियो में क्या-क्या लगा है। ये फोटो आप देखोगे यहाँ पर लगा हुआ है मैग्नेट माइक। मैंने इसलिए स्पष्ट करके एक एक दिखाया कि आप लोगों को समझ में आ जाए। मैंने ये वाला स्टैंड लगा रखा है, लेकिन आपको जो है ये वाला स्टैंड लगाना चाहिए, ये ज़्यादा ईजी होता है। इसको आप लगाते हो तो मतलब मान के चलिए कि आप जहाँ चाहोगे, जिस तरीके से चाहोगे उस तरीके से अपने तरफ घुमा लोगे। लेकिन जो मैंने लगा रखा है ये स्टेबल होता है, एक जगह लगा दिए कंटिन्यू ऐसा लगा रहता है। लेकिन इसमें स्प्रिंग लगा हुआ है, आप जिधर भी खींचोगे, जैसा भी घुमाना चाहोगे वैसा घूम जाता है।
बाकी बात करते हैं दोस्तों स्टूडियो के डेकोरेशन का। स्टूडियो का डेकोरेशन आप देख ही रहे हैं। वैसे ये लाइट में था, अपने मोबाइल से मैंने इस फोटो को खींचा है। मैंने बढ़िया इसमें कपड़े लगा रखे हैं, बढ़िया से डेकोरेट कर रखा है, काउंटर वगैरह बढ़िया से बना रखा है। साथ साथ में आ, सब कुछ तो आपको दिख ही गया। वैसे स्टूडियो में सबसे प्लस पॉइंट जो होता है काम करने का, वो होता है उसका साउंड प्रूफिंग। साउंड प्रूफिंग अगर बढ़िया है तो मान के चलिए अगर कोई सामान थोड़ा नाजुक भी है तो आपको क्वालिटी ढंग का मिल जाएगा। बाकी उम्मीद करते हैं कि हमने आपको सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है, ढंग से समझाने की कोशिश की है और आप लोग समझ भी गए होंगे। बाकी इन ढेर सारे सामानों के जो लिंक हैं मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपको इनके प्राइस देखना है या कितने में मिलता है या मिलेगा या नहीं मिलेगा, उन सब चीज़ों का पूरा डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में एक एक करके आप चेक कर सकते हैं। सब का लिंक मैंने दे रखा है। साथ साथ में पीसी का एक लिंक मैंने दे रखा है, उस पर भी आप क्लिक करके वीडियो देख सकते हैं कि आपको स्टूडियो के पीसी के लिए किन किन सामानों की ज़रूरत पड़ सकती है। साथ साथ में कितने पैसे के आएंगे ये सब पूरा का डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग समझ पाए होंगे। बाकी मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।